जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज की जो वीडियो होने वाली है ये आप में से बहुत सारे आ, लोगों ने ये क्वेश्चन पूछा है कि India में ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की मैक्सिमम एज क्या है, यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस India में जो बनता है उसकी जो है वो अधिकतम उम्र क्या है। तो इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ कि India में अगर आप ड्राइविंग लाइसेंस बनाना चाहते हैं तो इसकी जो मैक्सिमम एज है वो क्या स्पेसिफाइड है, यानी कि अधिकतम उम्र क्या है। तो वो चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको सही से एकदम बताने वाला हूँ, तो वीडियो ध्यान से देखिए बिना स्किप किए हुए। नए हो तो एज यूजुअल वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। लाइक करने के साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि और लोगों को भी इस विषय पर जानकारी प्राप्त हो सके। आइए दोस्तों आपको जानकारी देते हैं। देखिए जी, भारत में ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की जो न्यूनतम उम्र है वो तो स्पेसिफाइड है, यानी कि अंकित है, समझ रहे हैं। मोटर व्हीकल एक्ट 1989 में, 1988 में वो स्पेसिफाइड है, यानी कि न्यूनतम उम्र जो है वो आपकी 16 वर्ष होनी चाहिए। किसके लिए? M C W O G licence बनाने के लिए, यानी कि बिना गियर वाली गाड़ी को चलाने के लिए। लेकिन अगर आपको गियर वाली गाड़ी चलानी है तो उसकी जो मैक्सिमम, माफ़ कीजिएगा, मिनिमम जो एज है वो 18 साल होनी चाहिए। लेकिन हम अगर देखें तो यहाँ पर पहले के टाइम पर 16 वर्ष के जो आपकी एज स्टार्ट होती है तो वहाँ से जो लाइसेंस बनते थे वो थे, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो पहले बनते थे, लेकिन आप ही के टाइम पर आप ये मान के चलिए कि 18 वर्ष वो है न्यूनतम उम्र निर्धारित कर दी गई है। किसी भी प्रकार की जो गियर वाली व्हीकल्स होती हैं, मोटरसाइकिल है और आप फोर व्हीलर में भी जाएंगे तो सभी के लिए आप न्यूनतम मान लीजिए कि 18 वर्ष है और बिना गियर वाली गाड़ियों को चलाने के लिए 16 वर्ष है। लेकिन उसके लिए अब लाइसेंस जो है वो बहुत ही कम India में बनाए जा रहे हैं, क्योंकि बिना गियर वाली जो गाड़ियाँ हैं वो एक्चुअली में हैं, लेकिन उसकी सीसी जो है कैपेसिटी वो काफ़ी ज़्यादा अब हो चुकी है, क्योंकि M C W G licence जो है वो 50 सीसी के अंदर तक की गाड़ियों को चलाने के लिए बनाया जाता था India में। लेकिन अभी ऐसे टाइम पर 50 सीसी के अंदर की कोई व्हीकल्स नहीं है फ़िलहाल, इसलिए वो लाइसेंस काफ़ी ज़्यादा अब ना के बराबर बनाया जा रहा है India में। तो आप मान के चल सकते हैं कि आपको 18 वर्ष न्यूनतम उम्र है। लेकिन यहीं पर बात कर लेते हैं जो आप सभी के क्वेश्चन आते हैं कि मैक्सिमम उम्र क्या है। तो देखिए India में इसके ऊपर कोई भी कहीं पर भी यह अंकित नहीं है कि आपकी अधिकतम उम्र कितनी होनी चाहिए ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के लिए। कहने का मतलब यह है कि जब तक आपका शरीर साथ दे, आप फिट एवं फाइन हैं, तब तक आप India में ड्राइविंग लाइसेंस आसानी से बना सकते हैं और उसको रिन्यूअल भी करवा सकते हैं। हाँ, इतना ज़रूर मैं कहना चाहूँगा यहाँ पर कि अगर आपकी उम्र काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, मान के चलते हैं सिक्सटी प्लस है, सेवेंटी है, तो वो जो आपको ड्राइविंग लाइसेंस मिलेगा तो वो उसकी जो वैलिडिटी होगी वो validity as compare to the new generation, यानी कि नए उम्र के लोगों के जो लाइसेंस बनते हैं उसकी तुलना में काफ़ी कम होगी। जी हाँ, तो आपको जानकारी देते हैं हम कि जो देखिए जी, अगर आपकी उम्र जो है वो 55 साल से अधिक है, समझिए, अगर आपकी उम्र जो है वो 55 ईयर्स से अधिक है तो आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस बनेगा वो उसकी वैधता केवल पाँच सालों के लिए होगी, पाँच साल। और नेक्स्ट फिर से पाँच सालों के बाद आपको उसको रिन्यूअल करवाना पड़ेगा और फिर से आपको वैलिडिटी पाँच साल आपको मिलेगी। तो इसी के क्रम में यहाँ पर पाँच पाँच साल की वैलिडिटी आपको मिलती चली जाएगी, आप रिन्यूअल करवाते जाएँ। जब तक आप फिट फाइन हैं, आप गाड़ियाँ चला सकते हैं, अपने आप को हेल्दी मानते हैं, तब तक आप इंडिया में डी एल रिन्यूअल करवा सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि motor vehicle act, motor vehicle amendment act 2019 यानी कि 2019 में जो संशोधन किया गया था मोटर व्हीकल एक्ट में, वहाँ से वैधता में काफ़ी ज़्यादा चेंज कर दिया गया था। तो जो नए जनरेशन के लोग हैं जिनकी उम्र लगभग 30 साल के अंदर है, ऐसे लोग जब ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के लिए जाते हैं तो उनकी उम्र जो है 30 साल के अंदर है, तो इसलिए उनका ड्राइविंग लाइसेंस जो बनाया जाता है वो आप 20 सालों की वैधता उसमें दी जाती है। लेकिन अगर आप 30 से अधिक हो जाते हैं, 50 के अंदर रहते हैं, तो वहाँ पर जो वैलिडिटी जो निकल कर आती है वो 10 सालों के लिए होती है। तो 10 साल मान्यता आपको ड्राइविंग लाइसेंस पर मिलती है वैधता। तो उसी के साथ साथ जब यहाँ पर आप पचास पचपन के बीच में रहते हैं तो आपकी जो ड्राइविंग लाइसेंस की वैधता होती है उसकी आपकी उम्र की साठ वर्ष तक होती है। जैसे कि आप बावन साल के हैं, आप डीएल रिन्यूअल करवाने जाएंगे तो आपकी जो वैलिडिटी होगी वो आठ सालों की होगी। चौवन साल के हैं तो छः साल की, और पचपन साल के बाद में यह सारी वैलिडिटी जो है वो पाँच सालों की कर दी जाती है, चाहे आप सत्तर साल के हों, अस्सी साल के हों या नब्बे साल के हों। बस ये है कि आप फिट फाइन होने चाहिए, आप गाड़ी चलाना अच्छे से आपको आना चाहिए, तभी आप ड्राइविंग लाइसेंस रिन्यूअल करवाएं, ये ज़रूर है। तो उम्मीद करता हूँ आपको सबको समझ में आ गया होगा कि इंडिया में अधिकतम उम्र क्या है डीएल बनवाने की या रिन्यूअल करवाने की, सब कुछ आपको समझ में आया। अगर कोई अभी भी डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो नीचे जाइए कमेंट करके पूछ सकते हैं क्वेश्चन को, आपके क्वेश्चन का आंसर यहीं पर दे दूंगा, या फिर इंस्टाग्राम, ट्विटर पर, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। सभी सोशल मीडिया हैंडल्स पर हम आपके क्वेश्चन का आंसर देते रहते हैं। तो यहाँ तक वीडियो देखने में आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।